एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, राजनीति का स्तर कितना गिर सकता है? एक दूसरे पर आरोप-प्रत्यारोप तक तो ठीक था, लेकिन बात यहीं तक नहीं रुकी। राजनीति और गिरी और एक दूसरे पर व्यक्तिगत हमले किए गए। बात यहां तक भी नहीं रुकी, भारत विरोधी बयानबाजी की गई, लेकिन बात यहां भी नहीं रुकी। अब राजनीति का स्तर यहां तक आ गया कि वोट बैंक को खुश करने के लिए भारत को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बदनाम भी किया जा रहा है और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee इसमें सबसे आगे दिखती हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं TFI, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल, और मैं अवनीश तिवारी आपको बताऊंगा कि कैसे Mamata Banerjee अब चुनाव जीतने के लिए Vatican की शरण में आ गई हैं। आगे बढ़ेंगे उससे पूर्व यदि आपको हमारे विचार पसंद आते हैं तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को Subscribe करें। हाल ही में Mamata Banerjee की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने Assam सरकार पर एक पत्र के माध्यम से निशाना साधा है। TMC नेता साकेत गोखले ने Vatican के परम धर्म पीठ के दूतावास को एक पत्र लिखा है, जिसमें साकेत गोखले ने आरोप लगाया कि Assam चर्च सर्वेक्षण आदेश ईसाइयों के राज्य प्रायोजित उत्पीड़न के बराबर है। दरअसल Assam पुलिस की स्पेशल यूनिट ने राज्य में चर्चों की संख्या और धर्म परिवर्तन के पैटर्न को लेकर जानकारी मांगी थी। TMC ने तुरंत इस मुद्दे को लपक लिया और भारत स्थित Vatican के परम धर्मपीठ के दूतावास को एक पत्र लिख दिया। TMC ने पत्र में Assam पुलिस के आदेश की जांच करने को कहा है। यहां गौर करने वाली बात यह है कि TMC प्रवक्ता साकेत गोखले ने भारत के आंतरिक मामले में अंतर्राष्ट्रीय हस्तक्षेप की मांग की और Vatican को लिखे गए पत्र में इसकी जांच करने और इस मुद्दे को उचित मंचों पर उठाने को कहा। Assam पुलिस ने ऐसा कोई आदेश दिया या नहीं दिया, वो सही है या गलत, यह अलग से चर्चा का विषय है, परंतु Vatican या कोई और कौन होता है जो भारत के मामले में दखल देगा और जांच करेगा? क्यों Mamata Banerjee और उनकी पार्टी दूसरे देशों को भारत के मामले में हस्तक्षेप करने के लिए कह रही हैं और देश की छवि को इस तरह से धूमिल कर रही हैं? ममता और TMC से कुछ प्रश्न पूछने हैं कि जब बंगाल में हिंदुओं पर खुले आम अत्याचार होते हैं तब वो कहां गायब हो जाती हैं? जब तृणमूल के गुंडे हिंदुओं के साथ बंगाल में लूटपाट, हत्या और बलात्कार जैसे अपराधों को अंजाम दे रहे थे, तब उन्होंने अपनी आंखें क्यों मूंद ली थी? तब उन्हें स्वयं को पत्र लिखने का विचार क्यों नहीं आया? इस पत्र के पीछे Mamata Banerjee का सिर्फ और सिर्फ राजनीतिक उद्देश्य है। दरअसल 2023 में 10 राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, जिसके कारण TMC नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में अपनी पकड़ मजबूत बनाना चाहती है। तृणमूल कांग्रेस Assam में भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार पर पहले भी चर्चों को लेकर अपना निशाना साध चुकी है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार Assam की कुल आबादी 3.12 करोड़ में हिंदुओं की संख्या इकसठ फीसदी से अधिक है। वहीं मुसलमानों की आबादी चौंतीस फीसदी से अधिक है और राज्य में ईसाइयों की संख्या कुल लोगों की संख्या का साढ़े तीन फीसदी से ऊपर है। Mamata Banerjee और उनकी पार्टी TMC ईसाइयों के वोट पाने के लिए उनकी हितैषी बनने का ढोंग कर रही हैं और ऐसा पहली बार नहीं हुआ जब Mamata Banerjee ने ईसाइयों को लुभाने और उनके वोट पाने के लिए इस तरह की हरकत की हो। इससे पूर्व बीते वर्ष क्रिसमस पर Mamata Banerjee ने मदर टेरेसा की संस्था मिशनरीज ऑफ चैरिटी के सभी बैंक अकाउंट फ्रीज होने की अफवाह की आड़ में अपना उल्लू सीधा करने का प्रयास किया था। तृणमूल सांसद डेरेक ओब्रायन ने सरकार पर यह आरोप लगाए थे कि मदर टेरेसा के संस्थान पर जानबूझकर हमला किया गया है और जब Mamata Banerjee ने इसका विरोध किया तो सरकार इससे डर गई और पूरे मामले को दबाने की कोशिश करने लगी। यह बात शायद ही किसी से छुपी हो कि तृणमूल कांग्रेस आज मुस्लिम तुष्टिकरण की बदौलत ही सत्ता में टिकी हुई है। बांग्लादेशी घुसपैठियों को संरक्षण देकर Mamata Banerjee ने जिस तरह से लोकतंत्र की धज्जियां उड़ाई है वो भी किसी से छिपा नहीं है। बंगाल के मुख्यमंत्री Mamata Banerjee जिस प्रकार से अपनी सत्ता के लिए मुस्लिम वोट बैंक को अधिक महत्वपूर्ण मानती हैं, वैसे अब कुछ सालों में उनकी नजर ईसाइयों के वोट बैंक पर भी है। मुस्लिमों के साथ साथ अब मुख्यमंत्री Mamata Banerjee ईसाइयों को भी ये दिखाने का प्रयास कर रही हैं कि वे उनके हितों के लिए हर संभव प्रयास कर रही हैं। परंतु अगर उनको जनता के हितों की इतनी ही परवाह होती तो बंगाल की स्थिति आज इतनी अधिक खराब नहीं होती। TMC के राज में बंगाल की कानून व्यवस्था का बुरा हाल है, लेकिन वह इन सभी को नकारते हुए बस अपने वोट बैंक को साधने में लगी हैं और अब इसी क्रम में वो Vatican की शरण में भी पहुंचती दिख रही हैं।